Hello students, UPSC guiding principles channel में मैं आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। स्टूडेंट, जैसा कि हम इसमें फोर्टीन चैप्टर को स्टडी कर रहे थे Centre-State Relations, और अपने प्रीवियस लेक्चर में हमने trends in Centre-State Relations को समझा था। स्टूडेंट, इसमें हमने जो, अ, सेंटर और स्टेट के बीच में जो रिलेशंस थे, अ, वो 1967 के बाद किस तरीके से चेंज होते हैं, इसको हमने देखा था। स्टूडेंट, इसी चीज़ को देखते हुए Centre-State Relations को बैलेंस करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा मिड 1960 में जब सेंटर और स्टेट के बीच में जब अलग-अलग इश्यूज़ को नॉन गवर्नमेंट कांग्रेस के द्वारा जब उठाया गया तो उस टाइम पर डिफरेंट डिफरेंट कमिटीज़ का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। तो स्टूडेंट, उनमें से जो इम्पोर्टेंट कमिटीज़ हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है, RajamannarCommittee है, आनंदपुर साहिब रिजोल्यूशन है, वेस्ट बंगाल मेमोरेंडम है, और साथ ही साथ इसके बाद सरकारिया कमीशन और पुंछी कमीशन यानी पंछी कमीशन, ये दो और भी इम्पॉर्टेंट हैं। तो स्टूडेंट, अपने इस लेक्चर में हम सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन और साथ ही जो RajamannarCommittee है उसके क्या-क्या रिकमेंडेशंस थे, उसके द्वारा Centre-State Relations को बढ़िया बनाने के लिए, अच्छा बनाने के लिए अपनी क्या-क्या रिकमेंडेशंस दी गई, इसको अपने इस लेक्चर में हम समझेंगे। तो चलिए स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। स्टूडेंट, जैसा कि हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में देखा था कि Centre-State Relations में जो भी चेंजेस आए थे 1967 के बाद, उसके बाद जिन स्टेट्स में नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट थी उन्होंने अपना रिसेंटमेंट एक तरीके से अपना जो भी, अ, उनका क्या था, जो एग्रेशन था, अपनी जो डिमांड्स थी उन्होंने क्या किया, सेंट्रल गवर्नमेंट के सामने रखा था। और ये चीज़, ये सब जो घटनाएँ हैं ये सब कब हुई थी, ये सारे इवेंट्स मिड 1960 में ये सब इवेंट्स हुए थे, जिसमें कि इस बात को रखा गया कि स्टेट्स की भी क्या होनी चाहिए, कुछ क्षेत्रों में अपनी ऑटोनॉमी होनी चाहिए। तो इसी चीज़ को सॉल्व करने के लिए और Centre-State Relations का एग्जामिनेशन करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट कमिटीज़ का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। तो स्टूडेंट, इसमें से जो इम्पोर्टेंट कमिटीज़ हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, administrative reform commission, Rajamannar committee, Anandpur Sahib resolution और वेस्ट बंगाल मेमोरेंडम। तो ये क्या है, ये चार कमिटीज़ हैं जिनका डेवलपमेंट किया गया, इसलिए किया गया ताकि इवेल्युएट किया जा सके, इंस्पेक्ट किया जा सके Centre-State Relations को, जिससे कि सेंटर और स्टेट के बीच में कॉपरेशन और कोऑर्डिनेशन बनाकर रखा जा सके, या फिर जो भी स्टेट्स के जो अपने रिसेंटमेंट्स हैं उनको किस प्रकार से दूर किया जा सके और सेंटर और स्टेट के बीच में एक बैलेंस बनाकर कंट्री के डेवलपमेंट के लिए काम किया जा सके। इस उद्देश्य से, इस ऑब्जेक्टिव से क्या किया गया था, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन को, RajamannarCommittee को, आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन को और वेस्ट बंगाल मेमोरेंडम को बनाया गया था अलग-अलग टाइम पर। तो स्टूडेंट, अपने इस लेक्चर में हम जो, जो पहली दो कमिटीज़ हैं, पहले दो कमीशन हैं, उनके बारे में आज इसमें पढ़ेंगे और उसके बाद अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन और वेस्ट बंगाल मेमोरेंडम के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम देखते हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है ये कब आया था। 1966 में इसको बनाया गया और 1969 में एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट को सौंप दी, सबमिट कर दी। और उसके बाद जो सेकंड कमेटी है RajamannarCommittee, इन सब कमिटीज़ का ध्यान रखिएगा कि इन सब कमिटीज़ का एक ही ऑब्जेक्टिव था कि किस तरीके से Centre-State Relations को अच्छा बनाया जा सके, ठीक है, उनको कोऑपरेटिव बनाया जा सके, उनको, आ, उनका क्या है कोऑर्डिनेशन बनाया जा सकते और बनाया जा सके और सेंटर और स्टेट के बीच में क्या हो, एक बैलेंस बनाकर रखा जा सके। और इसी प्रकार RajamannarCommittee आती है 1969 में, जिसको कि तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, ठीक है, और ये अपनी रिपोर्ट तमिलनाडु गवर्नमेंट को सबमिट करती है 1971 में, 1971 में सबमिट करती है। और उसके बाद है नेक्स्ट आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन, जो कि 1973 में, ये क्या है, पंजाब का ही एक अकाली दल के द्वारा स्टार्ट किया गया एक क्या है रेजोल्यूशन है, एक मूवमेंट है, ठीक है, इसको भी पढ़ेंगे हम फर्दर अपने लेक्चर्स में। और उसके बाद है वेस्ट बंगाल मेमोरेंडम, जो कि वेस्ट बंगाल में जो उस टाइम पे जो कम्युनिस्ट मूवमेंट, जो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी वहाँ पर, जिसको कम्युनिस्ट के द्वारा चलाया, लीड किया गया उस मूवमेंट को, यानी जो वेस्ट बंगाल मेमोरेंडम है इसको 1977 में लाया गया था और इसने भी कुछ अपनी रिकमेंडेशंस दी थी Centre-State Relations को बैलेंस बनाने के लिए, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो क्या है आज का हमारा मेन टॉपिक है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन। स्टूडेंट, जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है इसको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया गया। इसको क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया गया। और इसमें क्या थे, टोटल जो मेंबर थे वो six member, six member administrative reform commission में उनको अपॉइंट किया गया। और इसका जो इस्टेब्लिशमेंट किया गया है इस कमेटी का, वो कब किया गया, 1966 में किया गया है।
1966 में इसका, इस कमेटी का एस्टेब्लिशमेंट किया गया और जो जो चेयरमैनशिप है, ठीक है, किसकी चेयरमैनशिप में किया गया? Under the chairmanship of Morarji Desai. Main चीज़ है कि इसके लिए किसकी चेयरमैनशिप थी? मोरारजी देसाई, और जिसको कि बाद में के हनुमान थैया के द्वारा उसको लीड किया गया। ठीक है, इसके बाद क्या है? Examination of centre state relation. जैसा कि हमने कहा कि अभी हम ये जितनी भी ये चार जो कमीशन है या फिर कमिटीज़ कह लीजिए, इन सबको हम पढ़ रहे हैं। इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? Examination of centre state relations, यानी सेंटर और स्टेट के बीच में जो रिलेशंस हैं उनको इंस्पेक्ट करना, उनको इन्वेस्टिगेट करना, उनको एग्जामिन करना। ठीक है, ऐसा क्या है, और उसके लिए अपनी रिकमेंडेशंस देना कि किस प्रकार से सेंटर और स्टेट के जो रिलेशंस हैं उनको क्या किया जा सके और बेटर बनाया जा सके। ठीक है, तो इसके लिए जो ये एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है, जिसे कि शॉर्ट में एआरसी भी कहा जाता है, तो ये किसके द्वारा बनाई गई? जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट की गई। और इसको कब अपॉइंट किया गया? 1966 में अपॉइंट किया गया। और ये किसकी चेयरमैनशिप में इसका अपॉइंटमेंट किया गया? जो इसके चेयरमैन हैं, चेयरमैन थे वो उस टाइम पे बनाया गया मोरारजी देसाई को। और बाद में कौन रहे इसके चेयरमैन? के हनुमान थैया। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहा? Centre State Relations को एग्जामिन करना, उसको इन्वेस्टिगेट करना और उसको इवेल्युएट करना। ठीक है, और इसमें क्या कहा गया कि जो Centre-State Relations हैं उसके अंदर जो भी जो अदर अदर जो क्या है बहुत सारे जो वेरियस इश्यूज़ हैं उन सबको थॉरोली एग्जामिन करने के लिए, एक ब्रॉड लेवल पर एग्जामिन करने के लिए क्या बनाया गया, एक अलग से एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन के अंदर ही एक स्टडी टीम बनाई गई। ठीक है, और उस स्टडी टीम को जो लीड किया गया वो किसके द्वारा किया गया? एम सी सेतलवाड़ के द्वारा उस स्टडी टीम को लीड किया गया, जिससे कि क्या हो, सेंटर और स्टेट के स्टेट के बीच में जो जितने भी जितने भी इश्यूज़ हैं उन सबको ब्रॉड लेवल पर एग्जामिन करने के लिए क्या किए क्या किया गया, एक स्टडी टीम बनाई गई। और उस स्टडी टीम का जो लीडर बनाया गया, उस स्टडी टीम का जो अध्यक्ष बनाया गया वो किसको बनाया गया, एम सी सेतलवाड़ को बनाया गया। और जो ये स्टडी टीम ने जिस रिपोर्ट को बनाया, ठीक है, जो ये स्टडी टीम ने जिस रिपोर्ट को बनाया, फिर उस रिपोर्ट के बेसिस पर एआरसी यानी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन ने क्या किया, अपनी रिपोर्ट को सबमिट किया। और उसने अपनी रिपोर्ट को सेंट्रल गवर्नमेंट को सबमिट किया 1969 में। ठीक है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन ने सेंट्रल गवर्नमेंट को अपनी रिपोर्ट कब सबमिट की है, 1969 में। ठीक है, और इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया 1966 में। सिक्स मेंबर कमेटी थी ये एआरसी और इसकी चेयरमैनशिप मोरारजी देसाई के द्वारा की गई, जिसको कि बाद में के हनुमानथैया के द्वारा लीड किया गया, ठीक है। और इसका मेन उद्देश्य यही था Centre-State Relations को किस प्रकार से बेटर किया जा सके, उसको एग्जामिन करना, इवेल्युएट करना और इसके लिए अपनी रिकमेंडेशंस देना, ठीक है। और इसके अंदर क्या किया गया, एआरसी के अंदर ही जो डिफरेंट इश्यूज़ हैं सेंटर और स्टेट, सेंटर और स्टेट के बीच में, उन इश्यूज़ को सॉल्व करने के लिए एक बड़े लेवल पर, ठीक है, बड़े लेवल पर उन चीज़ों को, अलग-अलग चीज़ें जो हैं सेंटर और स्टेट के बीच में, उनको सॉल्व करने के लिए एक स्टडी टीम बनाई गई और उस स्टडी टीम को जो लीड किया गया वो एमसी सेतलवाड़ के द्वारा लीड किया गया। फिर इस स्टडी टीम ने जो भी रिपोर्ट तैयार की थी उस टी उस रिपोर्ट के आधार पर जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है, जो एआरसी है, फिर इसने इस रिपोर्ट के आधार पर अपनी जो रिपोर्ट है उसको फाइनलाइज किया और इस फाइनलाइज्ड रिपोर्ट को सेंट्रल गवर्नमेंट को 1969 में सबमिट कर दिया गया, ठीक है। तो स्टूडेंट इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। और साथ ही इसने क्या किया, अपनी रिपोर्ट में जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है, एआरसी है, इसके द्वारा 22 रिकमेंडेशंस दिए गए for improving the Centre-State Relations, जिससे कि Centre-State Relations को इम्प्रूव किया जा सके और बेटर किया जा सके, ठीक है, अच्छा बनाया जा सके। तो इनकी क्या-क्या रिकमेंडेशंस थी, तो इन्होंने कहा सबसे पहले जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है उसका, उसका जो पहली रिकमेंडेशन है, उन्होंने कहा कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसका जो आर्टिकल 263 है उसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, इंटर स्टेट काउंसिल का एस्टेब्लिशमेंट किया जाना चाहिए, ठीक है। सबसे पहला recommendation ARC administrative reform commission के द्वारा दिया गया कि इंटर स्टेट काउंसिल को, जो इंटर स्टेट काउंसिल है जिसका, जिसके जो प्रोविजंस हैं वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अंडर आर्टिकल 263 में दिए गए हैं, तो इस इंटर स्टेट काउंसिल का क्या किया जाना चाहिए, एस्टेब्लिशमेंट किया जाना चाहिए, ऐसा पहला रिकमेंडेशन एआरसी के द्वारा दिया गया। और जो ये इंटर स्टेट काउंसिल है इसका, इसका जो एस्टेब्लिशमेंट है वो किसके द्वारा किया जाता है, वो प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। स्टूडेंट इसके बाद जो सेकंड रिकमेंडेशन दिया एआरसी के द्वारा, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन के द्वारा Centre-State Relations को इम्प्रूव करने के लिए, उसमें कहा गया कि ऐसे पर्सन्स को, ऐसे पर्सन्स का अपॉइंटमेंट होना चाहिए, ठीक है, जिनको कि क्या हो, पब्लिक लाइफ में लॉन्ग एक्सपीरियंस हो, ठीक है, और एडमिनिस्ट्रेशन में भी उनको क्या हो, एक लंबा, एक, एक लंबा और अच्छा खासा क्या हो, उनको अनुभव हो, एक्सपीरियंस हो, और जो उनका एटीट्यूड है वो क्या होना चाहिए, नॉन पार्टीशन होना चाहिए। मीन्स कि सेंटर की तरह, सेंटर की तरफ या किसी दल विशेष की तरफ या फिर किसी व्यक्ति विशेष की तरफ क्या होना चाहिए, सपोर्टिव नहीं होना चाहिए। ठीक है, कहा गया कि ऐसे पर्सन को ही एज ए गवर्नर अपॉइंट करना चाहिए, अपॉइंट कीजिए जिनको कि क्या, जिनका क्या है पब्लिक लाइफ में एक अच्छा खासा लंबा अनुभव है, ठीक है, और एडमिनिस्ट्रेशन में भी अच्छा अनुभव है, और क्या है उनका जो एटीट्यूड है वो किस तरीके का है, वो किसी किसी व्यक्ति विशेष की तरफ या फिर जैसे सेंटर है तो सेंटर की तरफ सपोर्टिव ना हो। ठीक है, उनका क्या होना चाहिए, पार्शियल नेचर नहीं होना चाहिए, उनका होना चाहिए कि वो क्या है इंडिपेंडेंट हो अपने डिसीजंस को लेने के लिए, और क्या करें कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रोविजंस हैं उनको फॉलो करते हुए ही अपने डिसीजंस को लें। कहा गया कि ऐसे ऐसे पर्सन्स का ही अपॉइंटमेंट अपॉइंटमेंट गवर्नर के रूप में किया जाना चाहिए, ऐसी रिकमेंडेशन दी गई है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, इसमें कहा गया है delegation of powers to the maximum extent to the states. और ये कहा गया कि जो जो पावर है वो क्या की जाए, ज़्यादा से ज़्यादा सेंटर के द्वारा क्या किए जाए, स्टेट्स को उनका डेलीगेशन किया जाए। मीन्स कि कुछ ऐसी पावर्स आप क्या करिए हमको दे दीजिए, ठीक है, मतलब डेलीगेट करिए उनको कि जिन पर कि हम भी क्या है अपनी इच्छानुसार कुछ कार्य कर सकें। Delegation of power to the maximum extent to the states, मतलब उनको क्या है उनका कुछ ऐसा उनको ये करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है उनका स्टेट के लिए भी उनको रखिए, ताकि स्टेट भी क्या कर सके उसमें अपना आ, कोई भी जो काम है वो कर सके। यानी जो भी सेंटर की जो पावर है उनका जो डेलीगेशन है उसका जो एक्सटेंट है वो स्टेट्स को भी मिले। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो नेक्स्ट रिकमेंडेशन दिया गया है एआरसी के द्वारा, उसमें ये कहा गया कि जो आ, जो ज़्यादा से ज़्यादा जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनको स्टेट्स के उनको स्टेट्स को ट्रांसफ़र किया जाए, उनको स्टेट्स के लिए दिया जाए, जिससे कि क्या हो स्टेट्स की जो सेंटर के ऊपर जो डिपेंडेंसी है, जो निर्भरता है फाइनेंस को लेकर, वो क्या हो कम हो। क्या किया जाए, क्या बोला गया इसमें, इसमें ये बोला गया है कि स्टेट्स के लिए जो भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उसको ट्रांसफ़र किया जाए सेंटर के द्वारा, सेंटर के द्वारा स्टेट्स को ज़्यादा से ज़्यादा फाइनेंशियल रिसोर्सेज प्रोवाइड कराए जाएं, जिससे कि जो सेंटर की जो जो सेंटर के ऊपर जो स्टेट्स की जो डिपेंडेंसी है फाइनेंशियल इश्यूज़ को लेकर, फाइनेंशियल रिसोर्सेज को लेकर, वो क्या हो कम हो। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट रिकमेंडेशन दी गई है एआरसी के द्वारा, इसमें कहा गया कि deployment of central armed forces in the states either on their request और अदरवाइज। इसमें ये कहा गया कि स्टेट्स एआरसी के द्वारा कि जो सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस है जो कि स्टेट्स में इसको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा तभी डिप्लॉयमेंट किया जाए, तभी डिप्लॉय किया जाए जो सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस हैं, जबकि वो क्या है, कोई भी स्टेट रिक्वेस्ट करती है कि जब उसको ज़रूरत है, ठीक है। मतलब यह है कि अपनी इच्छा अनुसार कभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है कि अपनी अपनी डिमांड्स को इम्पोज करने के लिए जो सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस हैं उनको उनको स्टेट्स में इम्पोज ना करे, बल्कि कभी आवश्यकता पड़ने पर या फिर स्टेट की रिक्वेस्ट पर वो क्या करे, रिक्वेस्ट पर ही आ, किसी भी स्टेट में सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस को डिप्लॉय करे, वहाँ पर तैनात करे। तो इसके बाद क्या था, ये सब रिकमेंडेशंस दी गई एआरसी के द्वारा, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशंस के द्वारा। लेकिन क्या हुआ, no action was taken by the central government on the recommendation of the ARC. Central government के द्वारा जो एआरसी की ये सब जो 22 रिकमेंडेशंस दी गई हैं, इन पर किसी भी प्रकार का कोई भी एक्शन नहीं लिया गया, ठीक है। No action was taken by the central government on the recommendation of the ARC. यानी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन की ये जो 22 की 22 जो ये रिकमेंडेशंस हैं, इसमें से किसी भी रिकमेंडेशन को उस टाइम पर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नहीं माना गया, उस पर कोई भी एक्शन सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नहीं लिया गया। तो ये हमने पढ़ लिया एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन को, और ये भी देख लिया कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसकी रिकमेंडेशन पर, किसी भी रिकमेंडेशन पर कोई भी एक्शन नहीं लिया। स्टूडेंट, तो ये था हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन। इसके बाद अब हम देखते हैं RajamannarCommittee. जो RajamannarCommittee है इसको 1969 में तमिलनाडु गवर्नमेंट, ठीक है, जो तमिलनाडु गवर्नमेंट है उस टाइम पे वहाँ पर क्या थी, डीएमके, डीएमके थी, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम। तो वहाँ पर क्या किया गया, उसके द्वारा तमिलनाडु गवर्नमेंट डीएमके के द्वारा एक थ्री मेंबर कमेटी का कमेटी का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। और किसकी चेयरमैनशिप के अंडर ये जो अपॉइंटमेंट है वो किया गया, under the chairmanship of doctor P V Rajamannar, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि जो RajamannarCommittee है इसको 1969 में तमिलनाडु गवर्नमेंट डीएमके के द्वारा अपॉइंट किया गया, जिसमें कि थ्री मेंबर, जिसमें कि क्या थे, थ्री मेंबर थे इस कमेटी में, और इसके जो, इसके जो चेयरमैन थे वो थे डॉक्टर पी वी राजमन्नार। और इस कमेटी का भी मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, Centre-State Relations को एग्जामिन करना, ठीक है। मेन यही ऑब्जेक्टिव था कि Centre-State Relations को किस प्रकार से बेटर बनाया जा सकता है, किस प्र, किस प्रकार से इम्प्रूव किया जा सकता है, उसके लिए अपने क्या-क्या सजेशंस, क्या-क्या रिकमेंडेशंस दी जा सकती हैं, ठीक है। ये सब इन सभी कमेटियों में क्या है, एक सेम चीज़ है।
उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है टू सर, इसमें क्या हुआ कि इसके द्वारा इसके द्वारा जो ये कहा गया कि जो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, उसमें कुछ ऐसे अमेंडमेंट को सजेस्ट करिए, ऐसे कुछ अमेंडमेंट के बारे में बताइए कि कुछ ऐसे अमेंडमेंट किए जाने चाहिए, उनको बताइए जिससे कि क्या हो सके, जो जो स्टेट्स की जो ऑटोनॉमी है उसको क्या किया जा सके, पूरी तरीके से सिक्योर किया जा सके। अब जो ये RajamannarCommittee है इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है इसके लिए आप कुछ ऐसे संशोधनों को सजेस्ट करिए, कुछ ऐसे अमेंडमेंट्स को सजेस्ट करिए जो कि क्या करे, हम जो ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें जो स्टेट्स के लिए, जो स्टेट्स की ऑटोनॉमी को बनाकर रखें, स्टेट्स की ऑटोनॉमी को सिक्योर कर सकें, कुछ ऐसे अमेंडमेंट क्या करें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सजेस्ट करिए। और उसके बाद जो ये कमेटी है इसने अपनी रिपोर्ट तमिलनाडु गवर्नमेंट को 1971 में सबमिट कर दी, ठीक है। तो ये कमेटी जो RajamannarCommittee है 1969 में तमिलनाडु गवर्नमेंट डीएमके के द्वारा अपॉइंट की जाती है। इसमें थ्री, ये थ्री मेंबर कमेटी है और जो उसकी, जो इसके चेयरमैन थे वो डॉक्टर पी वी राजमन्नार थे। और इसका भी मेन उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि जो पूरा एक Centre-State Relations का जो एक क्वेश्चन है इसको एग्जामिन किया जाए, ठीक है, इसको सॉल्व किया जाए और इसके लिए अपनी रिकमेंडेशंस दी जाए कि किस तरीके से Centre-State Relations का बेटरमेंट और इम्प्रूवमेंट किया जा सके। और साथ ही ये कहा गया कि कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसे अमेंडमेंट को सजेस्ट करिए जिससे कि जो स्टेट्स की जो ऑटोनॉमी है, जो स्टेट की जो स्वायत्तता है उसको क्या किया जा सके, सिक्योर किया जा सके, सुरक्षित किया जा सके। और इस कमेटी ने तमिलनाडु गवर्नमेंट को अपनी रिपोर्ट 1971 में सबमिट कर दी। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कि इस कमेटी के द्वारा कुछ ऐसे रीजंस को आइडेंटिफाई किया गया जिसमें ये बताया गया कि हमारे देश में जो, जो सेंटर है वो इतना स्ट्रॉन्ग क्यों है, ठीक है। जो ये RajamannarCommittee है उसके द्वारा जो कुछ ऐसे, कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट रीजंस को, रीजंस को आइडेंटिफाई किया गया कि हमारे देश में जो ये यूनिटरी ट्रेंड है, यूनिटरी ट्रेंड मीन्स कि क्या है, एक सेंटर की तरफ जो झुका हुआ जो क्या है सेंट्रलाइज्ड जो टेंडेंसी है, सेंटर की तरफ एक क्या है झुके, झुकी हुई जो सारी चीज़ें हैं, सारी पावर्स हैं, वो क्यों है, ये सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी क्यों है, इसके रीजंस इस कमेटी के द्वारा काफ़ी हद तक आइडेंटिफाइड किए गए, जिसमें से बताया गया कुछ रीजंस को बताया गया है। इन्होंने कहा, इन्होंने इसको इसमें इंक्लूड किया। पहली पहला पॉइंट बताया है कि कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो क्या करते हैं, सेंटर को स्पेशल पावर देते हैं। ठीक है, कुछ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जो क्या करते हैं, सेंटर को स्पेशल पावर देते हैं। तो ऑब्वियस है जब किसी चीज़ को स्पेशल पावर मिलेगी तो वो क्या हो जाएगा, उसका जो एक तरीके से जो ट्रेंड, जो एक तरीके से उसकी तरफ क्या जो सभी लोगों का झुकाव क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा एक तरीके से। ठीक है, तो क्या है, दूसरा है वन पार्टी रूल, वो क्या हो जाएगी पावर, उसके पास स्पेशल पावर है तो वो क्या है अपने आप में थोड़ा अलग से उसमें काफ़ी पावर, एक्स्ट्रा पावर आ जाएंगी, तो वो क्या हो जाएगा, सुपरसीड कर जाएगा। उसके बाद जो सेकंड रीज़न इन्होंने आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई किया कि क्यों सेंटर इतना शक्तिशाली है, ठीक है, क्यों हमारे देश में जो यूनिटरी ट्रेंड्स हैं, जो सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी है वो क्यों है। ऐसा दूसरा रीज़न ये मिला इसका कि one party rule both at the centre and in the states. ये कहा गया कि सेंटर और स्टेट दोनों ही जगह पर क्या है, वन पार्टी रूल है, यानी क्या है, एक ही पार्टी का शासन है। क्योंकि उस टाइम पे क्या था, कांग्रेस के अलावा दूसरी कोई पार्टी क्या थी, उभरी ही नहीं थी, या फिर इतने बड़े लेवल पे जो एक ग्रांड लेवल पर जो एक पार्टी थी वो केवल और केवल क्या थी, कांग्रेस थी। तो इसीलिए सेंटर पर वो थी तो जो वो कहेगी वही होगा, फिर वो सेंटर हो या फिर पूरे देश के जितने भी स्टेट्स हों, ठीक है, सभी पर वो चीज़ एप्लीकेबल होगी। तो दूसरा रीज़न सेंटर की जो यूनिटरी ट्रेंड्स होने का रीज़न बताया है वो बताया गया कि वन पार्टी रूल है किस पर, सेंटर पर भी और स्टेट्स पर भी। और उसके साथ ही ये बताया गया, जो थर्ड रीज़न बताया गया कि जो भी स्टेट्स के जो फिस्कल रिसोर्सेज हैं, जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, ठीक है, उनकी क्या है, अपर्याप्तता है, ठीक है, उनकी इनएडुकेसी है, ठीक है, उनका क्या है, उनका जो सफिशिएंसी उनकी नहीं है, ठीक है। और साथ ही क्या है, जो स्टेट्स हैं वो अपने फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए, अपनी वित्तीय, अपने वित्तीय संसाधनों के लिए किस पर डिपेंड है, ज़्यादातर सेंटर पर डिपेंड हैं। तो इसीलिए भी कहा कि ये क्या है, हमारे देश में एक यूनिटरी ट्रेंड्स को बनाने का एक रीज़न है, ठीक है। और साथ ही और भी पॉइंट बताया, एक और रीज़न बताया, उन्होंने कहा कि ऐसा इसीलिए भी है क्योंकि the institution of central planning, जो क्या है हमारे देश में जो सेंट्रल प्लानिंग, ठीक है, जो सेंट्रल प्लानिंग के लिए जो इंस्टीट्यूशन बनाया गया है और साथ ही जो जो प्लानिंग कमीशन है उसका जो रोल है वो इसमें क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मीन्स कि जो प्लानिंग कमीशन का जो काम है उस टाइम पे, जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में भी आपको बताया था कि उस टाइम पे प्लानिंग कमीशन 1967 के बाद जो 1967 के आसपास उस टाइम पे क्या था कि प्लानिंग कमीशन इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा पावरफुल थी कि अगर किसी भी स्टेट के लिए कोई भी फाइनेंशियल प्रोजेक्ट जाना है, कोई भी फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराया जाना है, स्टेट के लिए कोई भी प्रोजेक्ट जाना है फाइनेंस से रिलेटेड, तो उसके लिए भी उसको क्या करना पड़ता था, प्लानिंग कमीशन से उसको अप्रूवल लेना होता था। तो इस, उस टाइम पे जो प्लानिंग कमीशन की सिचुएशन है वो क्या थी, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, बल्कि प्लानिंग कमीशन क्या था, फाइनेंस कमीशन से भी ज़्यादा क्या था, पावरफुल हो गया था। तो इसीलिए भी इन्होंने इस चीज़ को RajamannarCommittee के द्वारा एक रीज़न माना गया कि हमारे देश में जो यूनिटरी ट्रेंड्स है वो इतना प्रिवेल क्यों करता है। उन सब के यूनिटरी ट्रेंड्स के प्रिवेल करने के ये, ये क्या बताए, ये सब रीजंस बताए गए हैं। उसके बाद, अ, इसके बाद जो RajamannarCommittee है उन्होंने भी क्या करी, अपनी कुछ रिकमेंडेशंस दी हैं, ठीक है। तो RajamannarCommittee ने, अ, Centre-State Relations को इम्प्रूव करने के लिए क्या-क्या रिकमेंडेशंस दी हैं, क्या-क्या सजेशंस दिए हैं, इसको देखते हैं। सबसे पहले RajamannarCommittee ने अपने सजेशंस में कहा, अपने रिकमेंडेशंस में कहा कि क्या किया जाना चाहिए। सबसे पहले इंटर स्टेट काउंसिल्स को सेटअप किया जाना चाहिए, ठीक है। RajamannarCommittee, RajamannarCommittee के द्वारा कहा गया कि एक इंटर स्टेट काउंसिल को सेटअप कीजिए इमीडिएटली, ठीक है। An inter state council should be set up immediately, यानी जल्द से जल्द, यानी शीघ्र ही एक इंटर स्टेट काउंसिल का इस्टेब्लिशमेंट किया जाना चाहिए, उसको सेटअप किया जाना चाहिए। और दूसरा चीज़, दूसरा पॉइंट इन्होंने अपनी रिकमेंडेशन में ये कहा कि जो फाइनेंस कमीशन है उसको क्या बनाया जाए, उसको एक परमानेंट बॉडी बनाया जाए। और तीसरी रिकमेंडेशन RajamannarCommittee के द्वारा दी गई कि जो प्लानिंग कमीशन है उसको क्या कर दीजिए, डिसबैंड कर दीजिए, ठीक है, उसको हटा दीजिए, उसको डिसबैंड कर दीजिए और उसकी जगह पर एक स्टैट्यूटरी बॉडी का इस्टेब्लिशमेंट किया जाना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद RajamannarCommittee के द्वारा जो फोर्थ रिकमेंडेशन दी गई Centre-State Relations को इम्प्रूव करने के लिए, उसमें कहा गया कि जो आर्टिकल 356 है, आर्टिकल 357 है और जो आर्टिकल 365 है, जैसे कि ये तीनों आर्टिकल्स किससे रिलेटेड हैं, प्रेसिडेंट रूल से रिलेटेड हैं। इनको क्या करना चाहिए, इनको क्या कर देना चाहिए, RajamannarCommittee के द्वारा बोला गया कि इन, इन तीनों आर्टिकल्स को जो कि प्रेसिडेंट रूल से रिलेटेड हैं, इनको पूरी तरीके से ओमिटेड कर देना चाहिए, इनको पूरी तरीके से हटा देना चाहिए, ठीक है। ऐसा RajamannarCommittee के द्वारा अपनी रिकमेंडेशंस दी गई। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है और जो नेक्स्ट रिकमेंडेशन है जो कि RajamannarCommittee के द्वारा दी गई, उसमें RajamannarCommittee ने कहा कि जो क्या है, जो इसमें ये कहा गया कि जो गवर्नर के बारे में ये कहा जाता है कि जो ये प्रोविज़न है कि स्टेट मिनिस्ट्री तभी तक अपना काम करेगी जब तक कि क्या हो, जब तक कि गवर्नर उसके काम से खुश हो, ठीक है। तो इस चीज़ को हटा दिया जाना चाहिए, मतलब कि गवर्नर के प्लेजर पर जो स्टेट मिनिस्ट्री है वो तभी तक काम करेगी जब तक कि क्या हो, जो गवर्नर है वो उनसे खुश रहे, ठीक है, या गवर्नर के प्लेजर पर ही जो स्टेट मिनिस्ट्री है वो अपने ऑफिस को होल्ड करेगी, ठीक है। ऐसे प्रोविज़न को ओमिट कर दिया जाए, इसको भी हटा दिया जाए। उसके बाद जो नेक्स्ट रिकमेंडेशन RajamannarCommittee के द्वारा दी गई है उसमें कहा गया कि कुछ जो सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, यूनियन लिस्ट के और कंकरेंट लिस्ट के, उनको क्या कर दीजिए, उनको स्टेट लिस्ट में ट्रांसफ़र कर दीजिए, ठीक है। क्या कहा गया कि कुछ निश्चित ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो कि क्या है, यूनियन लिस्ट, यूनियन लिस्ट में है और कंकरेंट लिस्ट में है, उनको क्या किया जाना चाहिए, उनको स्टेट लिस्ट में ट्रांसफ़र कर दिया जाना चाहिए, ठीक है, उनको स्टेट लिस्ट में स्थानांतरित कर देना चाहिए। कौन, कहाँ से, कुछ यूनियन लिस्ट में से और कुछ कंकरेंट लिस्ट में से, किस में कर दीजिए बोल रहे हैं, स्टेट लिस्ट में ट्रांसफ़र कर दिया जाना चाहिए, ऐसा इनकी रिकमेंडेशन है, ठीक है। और जो नेक्स्ट रिकमेंडेशन दी गई है RajamannarCommittee के द्वारा, उसमें कहा गया है कि the residuary powers should be allocated to the states, और ये कहा गया कि साथ ही जो रेजिडरी पावर्स हैं वो भी किसको दे दीजिए, स्टेट्स को दे दीजिए, यानी रेजिडरी पावर्स हैं वो भी किसको देनी चाहिए, स्टेट्स को दे देनी चाहिए, ऐसा RajamannarCommittee का है। पहले तो कहते हैं कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जो कि यूनियन लिस्ट में हैं और साथ ही कंकरेंट लिस्ट के भी कुछ सर्टेन सब्जेक्ट्स को, ठीक है, कुछ निश्चित सब्जेक्ट्स को आप क्या करिए, उनको स्टेट लिस्ट में ट्रांसफ़र करिए, और साथ ही साथ जो रेजिडरी पावर्स हैं, जो रेजिडरी जो बची हुई शक्तियाँ हैं, उनको भी आप क्या करेंगे, उनको भी आपको स्टेट्स को एलोकेट कर देना चाहिए, स्टेट्स को दे देना चाहिए, ठीक है, उन पावर्स को जो कि रेजिडरी पावर्स हैं, ऐसा RajamannarCommittee का कहना है। और साथ ही जो RajamannarCommittee की जो लास्ट रिकमेंडेशन है उसमें कहा गया है कि ऑल इंडिया सर्विसेज, ठीक है, ऑल इंडिया सर्विसेज में क्या-क्या आते हैं, I A S, I P S and I F S, इनको क्या कर देना चाहिए, कहा कि इनको अबॉलिश कर देना, अबॉलिश कर देना चाहिए, यानी इनको समाप्त कर देना चाहिए, ठीक है। ये ऐसा इसलिए कहा गया क्योंकि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया भी था कि ऐसा RajamannarCommittee के द्वारा ऐसा इसलिए कहा गया है कि ऑल इंडिया सर्विसेज को समाप्त कर दीजिए क्योंकि इनका ये मानना था डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स का कि, अम, जो इन ऑल इंडिया सर्विसेज के, अ, के थ्रू जो सेंटर है वो क्या करती है, सेंटर स्टेट्स में अपना कंट्रोल या फिर स्टेट्स के जो फंक्शंस हैं उनको इंटरवीन करने की कोशिश करती है या उनको इंक्रोच करने की या इफ़ेक्ट करने की कोशिश करती है, ठीक है। तो इसीलिए इन्होंने अपनी रिकमेंडेशन में भी कहा है कि जो ये ऑल इंडिया सर्विसेज हैं I A S, I P S and I F S, इनको अबॉलिश कर देना चाहिए, इनको समाप्त कर देना चाहिए।
तो ये सब क्या थी, इनकी रिकमेंडेशंस थी। और लास्ट में क्या होता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो फिर से एक बार किसकी तरह, जैसे कि जो पहली कमेटी अभी हमने देखी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन, एआरसी की ही तरह, एआरसी की रिकमेंडेशंस की तरह ही RajamannarCommittee की रिकमेंडेशंस को ही को भी क्या करती है, कम्प्लीटली इग्नोर कर देती है, ठीक है। यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो RajamannarCommittee है इसकी भी कोई रिकमेंडेशन को माना नहीं जाता है, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। अभी तक हमने दो कमेटी पढ़ी, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन और दूसरी, दूसरी पढ़ी हमने RajamannarCommittee। जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है उसने अपनी कितनी रिकमेंडेशन दी, उसने अपनी 22 रिकमेंडेशंस दी थी, जिसमें से कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी भी रिकमेंडेशन को नहीं माना, ठीक है। और उसी प्रकार से जो ये RajamannarCommittee है इसकी भी जो रिकमेंडेशंस हैं उसको क्या कर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कम्प्लीटली इग्नोर कर दिया, ठीक है। और इसकी किसी भी रिकमेंडेशंस को सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नहीं माना गया। आई होप स्टूडेंट आपको समझ में आया हो, ठीक है। ये दो कमिटीज़ हमने देख ली, दो कमीशन देख लिए, और इसके बाद अब हम नेक्स्ट आनंद, आनंदपुर साहिब रिजोल्यूशन और वेस्ट बंगाल मेमोरेंडम को देखेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। आई होप आपको समझ में आया हो। अभी का लेक्चर यहीं पे रखते हैं। Thanks for watching.